जय श्री कृष्णा फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज बनाएँगे नींबू और मिर्ची का अचार। तो यहाँ पर जो है नींबू लिए हैं मैंने एक किलो, इनको अच्छे से वॉश किया है और पोंछ लिया है, कपड़े से एकदम सुखा लिया है इनको, उसके बाद में जो है काम में लेंगे। और एक किलो नींबू है और एक किलो नींबू के मतलब ऐसे दो पीस किए हैं मतलब एक नींबू के दो पीस किए हैं, दो भागों में काटा है। और आप ना चार पीस भी कर सकते हो, जल्दी गल जाएगा, सही रहेगा। मैं दो भाग ही किए हैं और सब नींबू को काट लिया है, ये देखिए। और इनके जो बीज निकले हैं, ये देखिए सारे बीज निकाल लिए हैं। और अब इसके अंदर मिर्ची ऐड करेंगे, हरी मिर्ची। तो हरी मिर्ची को, हरी मिर्ची पावर करीबन लूँगी, ये देखिए यहाँ पर इनको भी अच्छे से वॉश किया है और बहुत ही अच्छे से सुखा लिया है, बिल्कुल भी नमी ना रहे। और अभी बारिश की मिर्ची जल्दी गल जाती है ना तो इसलिए अगर आप डालना चाहे तो डालिएगा, देखिएगा। और मैं डाल तो रही हूँ, लेकिन मैं इससे पहले जल्दी काम में ले लूँगी, पहले मिर्चियाँ निकालूँगी, खाने में काम में ले लेंगे और फिर नींबू बाद में धीरे धीरे गलता रहेगा। और तो अच्छे से वॉश करके पोंछ के देखिए दो भागों में काटा बड़ा बड़ा। और अब इसमें रेडीमेड जो है मसाला आता है ना मार्केट में, वही डालेंगे। अचार मसाला इससे जल्दी बन जाता है। 200 ग्राम है ये। और इसमें जो सभी जो मतलब सौंफ जो है, हल्दी, धनिया, नमक, कलौंजी, दाना मेथी, ये सभी मिक्स आता ही है। तो बस ये रेडीमेड जो अचार का मसाले से बहुत ही जल्दी अचार बन जाता है। तो बस इस पर डाल देंगे सारा और डालने के बाद में इसको कर लेंगे एक बार मिक्स और मिक्स करके फिर मैं सरसों का तेल इसमें ऐड करूँगी। ये देखिए इस तरह से ठंडा गर्म किया है तेल को थोड़ा और फिर थोड़ा ठंडा हो गया पूरा अच्छे से, तब इसके अंदर इसमें थोड़ा सा पहले थोड़ा डालेंगे तेल और बाद में और डालेंगे। तो ये थोड़ा सा तेल डाल लेंगे इस पर और इनको भी कर लेंगे अच्छे से, मिक्स कर लेंगे ताकि जो है मसाले की जो कोटिंग हो जाए नींबू और मिर्ची पे अच्छे से। और जो थोड़ा सा बचा हुआ अचार मसाला है वो भी इसके अंदर अब ऐड कर लेते हैं। थोड़ा पहले डाला, थोड़ा अभी डाल रहे हैं और इसको भी कर लेंगे मिक्स और डिब्बे में भर लेंगे। और डिब्बे को ना दिन में दो बार हिलाएँगे, बार बार चलते फिरते घूमते फिरते। और जो है गर्म स्थान पे नहीं रखेंगे, यानी किचन में नहीं रखेंगे, ठंडी जगह पे रखेंगे और हिलाते रहेंगे दिन में दो बार। और थोड़ा सा तेल और इसके अंदर ऐड कर लेते हैं, गर्म करके ठंडा करके सरसों का तेल। तो और ये देखिए रेडीमेड जो है अचार मसाले से बहुत ही जल्दी नींबू मिर्ची का अचार घर पे बनके तैयार हो गया है। आपको वीडियो कैसा लगा बताइएगा। Thanks for watching.